हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बंसीधर, RND digital में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। इस डिफ़िकल्ट टाइम पे आप सभी लोगों को सेफ रहना है और उसके साथ-साथ अपने को न्यू स्किल भी सीखना है। फ्रेंड्स, इस RND digital के माध्यम से मैं डिजिटल मीडिया मार्केटिंग के रिलेटेड न्यू न्यू वीडियो बनाता हूं और कंप्लीट टेक्निकल वीडियो जैसे कि फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर, यूट्यूब, इसके रिलेटेड सारे टेक्निकल वीडियो मैं आप लोग को सिखाता रहता हूं। सो फ्रेंड्स, हमारे आज का जो टॉपिक है वो फेसबुक सीरीज़ का है। फेसबुक सीरीज़ का ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। मैं आज आप लोगों को सिखाने वाला हूँ Facebook Ad Account का रोल एक्सेस आपको किसी को कैसे देना है। फ्रेंड्स, ये टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज का टॉपिक जो है Facebook Ad Account का रोल एक्सेस के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। मान लीजिए कि आपका कोई भी फेसबुक का बिजनेस पेज है और आप वहाँ पे पेड कैंपेन करना चाहते हैं। आपको शायद पेड कैंपेन कैसे करते हैं आपको आता है या नहीं आता है। मान लीजिए कि आप आपके ऑफिस के कोई स्टाफ से करवाना चाहते हैं या फिर कोई आपके कॉलीग से करवाना चाहते हैं, कोई एड एजेंसी से आप कराना चाहते हैं या फिर कोई फ्रीलांसर से कराना चाहते हैं, उसके लिए आपको आपके फेसबुक के जो Ad Account है उसके एक्सेस आपको देने पड़ेंगे। जब आप आपके फेसबुक के Ad Account का आप एक्सेस देंगे तभी जाके वो कोई भी पेड प्रमोशन वो कर पाएंगे, जैसे कि लीड जनरेशन हो गया या फिर वेबसाइट ट्रैफिक बिल्ड हो गया या फिर आपका स्टोर ट्रैफिक बिल्ड वाले जो, अ, एडवर्टाइजमेंट हो गया या फिर वीडियो व्यू का, इस टाइप के कोई भी पेड ऐड करना है आपको फेसबुक में, अगर आपको किसी और से आप करवाना चाहते हैं तो ऐसे केस में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपको उनको आपका Facebook Ad Account का रोल एक्सेस देना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आप आपका फेसबुक पेज का आईडी और password दे देते हैं तो चीज़ें रिस्की होता है, यानी कल मान लीजिए कि वो आपके साथ काम नहीं किए, कुछ गड़बड़ हुआ, उनके पास आईडी और password होगा तो सब कुछ गड़बड़ हो सकता है, वो आपके पेज के साथ कुछ भी कर सकते हैं, आपके Ad Account वो डिलीट भी कर सकते हैं। सो इसके लिए यहाँ पे जो मैं आपको तरीका सिखाऊंगा, इस तरीके में आपको उनको आपका, अ, जो अकाउंट का आईडी और password शेयर करना जरूरी नहीं है। आप बिना शेयर करे आपका आईडी password आप आपके Facebook Ad Accounts का एक्सेस दे सकते हैं। सिर्फ एक ही तरीका है कि उनका फेसबुक में पेज होना चाहिए। अगर आप उनको आपका जो Facebook Ads Account का आप रोल एक्सेस दे देंगे फिर वो सारे पेड प्रमोशन वो कर पाएंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपको दो चीज़ सिखाऊंगा। पहला चीज़ सिखाऊंगा कि Facebook Ad Account का रोल एक्सेस कैसे देना है, वो मैं आपको कंप्यूटर में बताऊंगा। कंप्यूटर पे या मोबाइल पे दोनों में तरीका सेम है। दूसरा चीज़ बताऊंगा जो बोनस टिप्स है कि Facebook Ad Account में जो रोल एक्सेस है वो कितने टाइप के रोल एक्सेस है और क्या-क्या रोल एक्सेस है वो मैं आपको बताऊंगा। सो फ्रेंड्स, टाइम वेस्ट ना करते हैं करते हुए चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे। बट अगर आप मेरे चैनल पे पहले बार वीडियो देख रहे हैं, आप मेरे चैनल पे पहले बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए जैसे कि मैंने आपको इंट्रो में बताया कि हम यहाँ पे डिजिटल मीडिया मार्केटिंग के रिलेटेड कंप्लीट टेक्निकल वीडियो बनाते हैं। अगर आप डिजिटल मीडिया मार्केटिंग में अपने को ग्रो करना चाहते हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं, या फिर इस तकलीफ के टाइम पर आप डिजिटल मीडिया के रिलेटेड कोई कोई न्यू स्किल आप सीखना चाहते हैं, उसके लिए RND digital सबसे बेहतरीन चैनल है, क्योंकि यहाँ पे हम डिजिटल मीडिया मार्केटिंग के रिलेटेड टेक्निकल वीडियो बनाते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, मैं मेरे पहले तो मैं मेरा पर्सनल जो पेज है फेसबुक, उसमें मैं लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं मेरे पर्सनल फेसबुक पेज पे आ चुका हूँ। अभी यहाँ पे आपको आपके बिजनेस पेज पे जाना है, यानी जो भी बिजनेस पेज का आप एक्सेस देना चाहते हैं, बिजनेस पेज का Ad account का आप एक्सेस देना चाहते हैं, पहले आपको बिजनेस पेज पे आना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे बिजनेस पेज ये सारे है, आपको आपके बिजनेस पेज पे जाना है। मैं मेरे बिजनेस पेज पे कोई भी एक मैं रैंडमली लेता हूँ, मान लीजिए बरदा, इसके ऊपर मैं क्लिक करके इसको न्यू टैब पे ओपन करता हूँ। तो जैसे इसके ऊपर क्लिक करके मैं न्यू टैब पे इसको ओपन करता हूँ तो इस टाइप के पेज ओपन हो जाता है। तो आपको आपके बिजनेस पेज को ओपन कर लेना है, जिस बिजनेस पेज का Ad account का एक्सेस आप देना चाहते हैं। सो ये बिजनेस पेज ओपन होने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरे माउस जहाँ पे है ये बिजनेस सूट लिखा हुआ है। मेरे माउस जहाँ पे आप चेक करिए बिजनेस सूट लिखा हुआ है। इसको ये देखिए यहाँ पे बिजनेस सूट है, तो इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करके आपको open in a new tab करना है, या फिर इसके ऊपर क्लिक भी कर सकते हैं। तो मैं प्रीफर करता हूँ कि open in a new tab करके आपको दिखाता हूँ। सो मैंने जैसे ही open in a new tab किया, आप देख सकते हैं इस टाइप के पेज ओपन हो गया। अभी ये जैसे पेज ओपन हुआ, यहाँ पे मेरे माउस जिस साइड में है, यहाँ पे देखिए ये जो है ना, इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके आपको जाना है। ये देखिए स्क्रॉल डाउन किया तो ऐसे रहता है नॉर्मली। आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे मोर टूल्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही मोर टूल्स के ऊपर क्लिक किया, आप देखिए इतने सारे चीजें दिख रहा है। यहाँ पे एड मैनेजर लिखा हुआ है। ये एड मैनेजर के ऊपर आपको राइट क्लिक करके, यहाँ पे देखिए मैंने राइट क्लिक करके open in a new tab ऐसे कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे इस एड मैनेजर के ऊपर भी ये क्लिक कर सकते हैं। तो इसको मैंने open in a new tab में ये करता हूँ। तो जैसे ही open in a new tab किया तो आप देख सकते हैं इस तरीके से एक पेज ओपन हो गया। तो मतलब ये मैं मेरे एड मैनेजर में मैं आ चुका हूँ। अभी यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे मेरे माउस जहाँ पे है, यहाँ पे देखिए आपको एक सेटिंग के बटन दिख रहे होंगे। मेरे माउस जहाँ पे देखिए सेटिंग्स लिखा हुआ है, ये सेटिंग्स के बटन दिख रहे हैं। आपको इसके ऊपर अगेन क्लिक करके open in a new tab करना है, एक तरीका है, नहीं तो फिर आप इसी के ऊपर ही क्लिक कर सकते हैं। तो सेटिंग्स पे आप क्लिक करके आप न्यू पेज पे जा सकते हैं। अभी मैं सेटिंग्स पे क्लिक करके open in a new tab करता हूँ। तो जैसे सेटिंग पे क्लिक करके open in a new tab किया, इस टाइप के पेज पे आ गया। अभी यहाँ पे देखिए मेरे माउस जहाँ पे है, यहाँ पे क्या लिखा है, Ad account role. यहाँ पे ये Ad account role आपको यहाँ ऐड करना है। यहाँ पे देखिए ये जो है यहाँ पे ऐड पीपल दिख रहा है। सो अभी यहाँ पे इस Ad account का मतलब जो एडमिन है ये है बंसीधर जैना जो मैं हूँ, और यहाँ पे आपको ऐड पीपल करना है। मैं ये ऐड पीपल के ऊपर क्लिक किया, आप देख सकते हैं जैसे मैंने ऐड पीपल के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पे इस टाइप के एक न्यू विंडो ओपन हो गया। अभी जिसको आपको ऐड रोल का एक्सेस देना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे डिसाइड करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे Ad account जो लिखा हुआ है, यहाँ पे तीन टाइप के रोल है। एक Ad account admin है, एक Ad account advertiser है और एक Ad account analyst है। मतलब इसमें से आप तीन में से कोई भी आप दे सकते हैं। अगर मैं शॉर्ट में बताऊं, एडमिन के पास फुल एक्सेस रहेगा, Advertiser के पास सिर्फ एडवर्टाइजमेंट के रिलेटेड एक्सेस रहेगा और एनालिटिक्स के पास सिर्फ एनालिसिस के रिलेटेड रहेगा। अभी मान लीजिए कि मैं Ad account का एडमिन का एक्सेस देता हूं। अभी यहाँ पे आपको देखिए एंटर ए फ्रेंड्स नेम, आप उनका अगर आप नाम जानते हैं जिनको, तो आपको उनका नाम या फिर ईमेल आईडी से सर्च कर सकते हैं। अभी मैं नाम जानता हूं, अभी ये देखिए जैना बंसीधर, ये मेरा एक दूसरा है, तो यहाँ पे मैं जे ई टाइप किया तो मेरा आ गया जैना बंसीधर। अभी यहाँ पे देखिए ये आ गया, मेरे फोटो यहाँ पे दिख रहा है। आपको ये खास ध्यान रखना है, किसी का गलती से किसी और को आपको एक्सेस नहीं दे देना है। अभी यहाँ पे आप नाम से टाइप करके सर्च कर सकते हो, आपको अच्छे से देख लेना है, या फिर अगर आपको ईमेल आईडी उनका पता है तो ईमेल आईडी से आप सर्च कर सकते हो, जिस ईमेल आईडी से उनका फेसबुक पेज होगा। सो जिस ईमेल आईडी से फेसबुक पेज होगा ये ध्यान रहे। अभी यहाँ पे आपको कंफर्म करना है। देखिए मैंने यहाँ पे कंफर्म किया, यहाँ पे जैसे ही कंफर्म पे क्लिक किया, यहाँ पे देखिए Jaina Bansidhar has been added to your ad account. यहाँ पे मैं क्लोज करता हूँ। यहाँ पे देखिए जैना बंसीधर जो है वो यहाँ पे ऑलरेडी ऐड हो गया। यहाँ पे देखिए मैंने इसको अभी दिया था एक्सेस, तो यहाँ पे ये ऐड हो गया। अगर बाई चांस कभी रिमूव करना है तो रिमूव यूजर यहाँ से हम इसको रिमूव भी कर सकते हैं। तो ये था, मैं क्विकली बताया आपको फेसबुक पेज पे आ जाना है। आने के बाद आपके बिजनेस पेज पे आपको आ जाना है, कौन से बिजनेस पेज का आप एक्सेस देना चाहते हैं Ad account का। उसके बाद उस बिजनेस पेज पे आपको ये बिजनेस सूट पे आना है। ये देखिए बिजनेस सूट, बिजनेस सूट पे आने के बाद आपको यहाँ पे मोर टूल्स में जाना है। मोर टूल्स पे आप जैसे क्लिक करोगे ये एड मैनेजर पे जाना है। एड मैनेजर पे आने के बाद यहाँ पे सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे ये ऐड करना है। अभी फ्रेंड्स इसमें थोड़ा सा और डिटेल्स में मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए कि कितने टाइप के मतलब एक्सेस होते हैं, आप जिसको भी एक्सेस देंगे, आप यहाँ पे मेरा जो वर्ड डॉक्स में यहाँ पे जो येलो फॉर्मेट जो है, ये जो है, यहाँ पे तीन टाइप के एक्सेस है। एक तो Ad account admin access है, दूसरा Ad account advertiser है, तीसरा Ad account analyst है। मतलब आपको चेक करना है, आप जिनको एक्सेस देंगे आपको किस टाइप के एक्सेस देना है। अगर आप उसको Ad account admin access देते हैं तो वो आपके जो है admin can create, edit and view ads. मतलब आपके जो एडमिन्स होंगे वो ऐड क्रिएट भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं, व्यू भी कर सकते हैं, रिपोर्ट भी एक्सेस कर सकते हैं, payment method भी एडिट कर सकते हैं और एडमिन भी मैनेज कर सकते हैं, किसी को एडमिन भी बना सकते हैं। तो ये हो गया मतलब एडमिन, मतलब इसके पास Ad account के रिलेटेड फुल एक्सेस रहेगा। तो आप चेक करके देना कि उसको आप क्या एक्सेस देना चाहते हैं। अभी ये सेकंड है Ad account advertiser. इनका काम है अगर आप इस टाइप के एक्सेस देते हैं तो वो इनके पास जो एक्सेस है वो सारे रहेंगे, सिर्फ इतना नहीं कर पाएंगे, किसी को वो ऐड नहीं कर पाएंगे, किसी को वो रोल एक्सेस नहीं दे पाएंगे, बाकी सारे एक्सेस इनके पास रहेगा। अभी ये तीसरे है Ad account analyst. इसका मतलब यह है कि इनको सिर्फ आपका एनालिटिक्स चेक करना रहेगा, बाकी ये कुछ नहीं कर पाएंगे। सो ये सबसे बढ़िया चीज है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज मैं बताना चाहूंगा कि आप जिनको आप आपके जो अकाउंट्स Ad account का आप एक्सेस दे रहे हैं वो आपके पर्सनल profile लॉगिन नहीं कर सकते, इवन आपका profile वो चेक नहीं कर सकते, आपके कोई News Feed वो सारे वो देख नहीं सकते। सो ये बहुत ही अच्छा चीज है। दूसरा चीज है यहाँ पे ये देखिए कि आपको किसी को भी मतलब एक्सेस से रिमूव करना है, आप कभी भी उसका एक्सेस आप रिमूव कर सकते हैं। अगर वो कभी छोड़ के चले जाते हैं या और कुछ प्रॉब्लम होता है तो कभी भी आप इसको रिमूव कर सकते हैं। मैंने अभी जो तरीका बताया वो तरीका यहाँ पे इसको स्टेप वाइज लिखा हुआ है। अगर आप इसको स्क्रीनशॉट लेना चाहेंगे तो भी आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो बहुत ही आसान तरीका था फ्रेंड्स ये।
फ्रेंड्स आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को आप जरूर लाइक करना। इस वीडियो में सबसे क्या अच्छा लगा प्लीज़ कमेंट्स में बताना। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके कोई फ्रेंड्स के काम के है तो प्लीज़ आप उनको शेयर करना। आप इस वीडियो को शेयर करेंगे, कमेंट्स करेंगे, लाइक करेंगे और हमारे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो मैं आपके रिलेटेड इस टाइप के टेक्निकल वीडियो में बनाते रहूँगा। इनकेस आपको फेसबुक सीरीज में और क्या टेक्निकल वीडियो चाहिए प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स में बताना, तो मैं आपके लिए न्यू वीडियो लाता रहूँगा। मेरे एंड स्क्रीन पे आपको कंप्लीट फेसबुक सीरीज़ के आपको वीडियो मिल जाएंगे। सो आप मेरे एंड स्क्रीन पे और भी बहुत सारे प्लेलिस्ट आपको मिल जाएंगे, जैसे कि मान लीजिए लिंक्डइन सीखना है, गूगल माई बिजनेस सीखना है, उसके सो आप सारे प्लेलिस्ट, अ, हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलेंगे फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Thank you so much, safely रहिए। फिर मिलते हैं friends. Thank you for watching, have a good day friends.